अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर वेलकम कहती हूँ। हम जो पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं इस लेक्चर के अंदर, that is The Divine Image, जिसको लिखने वाले हैं William Blake. और The Divine Image बिलोंग करती है सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस के कलेक्शन में से। और जैसे कि आपने प्रीवियस लेक्चर सुना होगा जो कि इंट्रोडक्टरी लेक्चर था Songs of Innocence and Songs of Experience का, तो वहाँ मैंने आपको बताया था कि सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस ऐसे सॉन्ग्स होते हैं जिसमें मोस्टली चाइल्डहुड स्टेट के बारे में बात की जाती है, इनोसेंस के बारे में, प्योरिटी के बारे में बात की जाती है। तो इन शॉर्ट एक ट्रिक बता रही हूँ आपको कि कोई भी पोएम आपको सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस के कलेक्शन में आ, से आ जाए तो इट मीन्स उसकी जो टोन है वो ऑप्टिमिस्टिक टोन होगी, यानी कि पॉजिटिव टोन होगी, सिंपल टोन होगी, उसमें कोई भी डार्क एलिमेंट नहीं यूज़ किया जाएगा, उसके अंदर कोई भी पैसिमिस्टिक एलिमेंट नहीं यूज़ किया जाएगा। पैसिमिस्टिक मतलब नेगेटिव अप्रोच, सैडनेस, मायूसी, उदासियाँ उसमें नहीं दिखाई जाएगी, उसमें होप की बात की जाएगी, यानी कि ऑप्टिमिस्टिक नोट दिखाया जाएगा। क्लियर? तो ये ट्रिक आपने याद रखना है, जो भी पोएम बिलोंग कर रही होगी सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस की कैटेगरी से, तो वो इस तरह की नेचर रखेंगी अपने अंदर। तो एनी हाउ हमारी रिस्पेक्टिव पोएम जो है The Divine Image, इस पोएम के अंदर जो हमारे पोइट हैं वो बहुत ज़्यादा मिस्टिक नज़र आएंगे। और William Blake as a mystic poet एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन भी है। क्लियर? तो मिस्टिक क्या होता है? मिस्टिक कहते हैं एक ऐसे पर्सन को जो बहुत ज़्यादा अब्जॉर्ब हो जाए, किसके अंदर? स्पिरिचुअलिटी के अंदर, सेल्फ सरेंडर कर दे, अपने आप को सरेंडर कर दे और सेल्फ जो है ना स्पिरिचुअलिटी उसके अंदर अब्जॉर्ब हो जाए। सॉरी, तो बेसिकली यही मिस्टिक जो है रिलेट करता है स्पिरिचुअलिटी से, मीन्स वो पर्सन जो कि स्पिरिचुअलिटी पे ज़्यादा बिलीव करता हो रदर देन इंटेलेक्ट। क्लियर? और मिस्टिक पोइट किसे कहते हैं? ऐसा पोइट जो अपनी पोइट्री के थ्रू मिस्टिसिज्म के एलिमेंट को प्रमोट करे। और मिस्टिसिज्म का एलिमेंट क्या है? यानी कि अपनी पोइट्री के अंदर स्पिरिचुअलिटी की बात करे, प्योरिटी की बात करे, डिविनिटी की बात करे, वर्चूज़ की बात करे। ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हम इस पोइट्री के अंदर भी देखने वाले हैं। तो एनी हाउ टाइम को वेस्ट किए बगैर जो हमारी पोएम है उसका लाइन बाय लाइन एनालिसिस करते हैं शुरू। पोइट कहता है, to mercy, pity, peace and love all pray in their distress, and to these virtues of delight return their thankfulness. अब यहाँ पे क्या कर रहा है William Blake? प्रेइंग कर रहा है mercy, pity, peace and love. कहता है कि mercy, pity, peace and love के थ्रू कोई भी इंसान अगर डिस्ट्रेस है ना तो उसको उसमें डिलाइट मिल सकता है, क्योंकि हर एक इंसान को चाहिए वो इन वर्चूज़ की बेस पे थैंकफुल हों, क्योंकि ये वो वर्चूज़ है जो कि गॉड में भी हैं, ये वो वर्चूज़ है जो कि ह्यूमन बीइंग के अंदर भी हैं, और ये ऐसे वर्चूज़ हैं जिनके थ्रू ह्यूमन बीइंग अपने आप को प्योर करता है और वो ह्यूमन बीइंग इन वर्चूज़ को अडॉप्ट करके हैप्पीनेस गेन करता है। और अब इसने ये देखे ना, mercy, pity, peace and love, ये क्या है? एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ हैं, एब्स्ट्रैक्ट इमोशंस हैं। तो इसने ये फोर इमोशंस की बात की और इन फोर इमोशंस को इसने वर्चूज़ कहा कि ये नेकियां होती हैं जो कि एक ह्यूमन बीइंग के अंदर होती हैं। कहते हैं एक ह्यूमन बीइंग जब पेन में होता है, डिस्ट्रेस फील करता है, उसको तकलीफ़ हो रही होती है, तो इन नेकियों से उसको सोलेस मिलता है, इन नेकियों से उसकी जो सोल है वो प्योरीफाई होती है, उसको हैप्पीनेस मिलती है। इसलिए उसको शुक्र अदा करना चाहिए कि उसके पास ये नेकियां मौजूद हैं, उसके पास ये वर्चूज़ मौजूद हैं, और ये वो वर्चूज़ है जो कि गॉड के पास भी हैं। अब आगे देखिए कहता है for mercy, pity, peace and love is God our father dear, and mercy, pity, peace and love is man his child and care. अब यहाँ पे कह रहा है जो पोएट है कि mercy, pity, peace and love ये तो गॉड के पास भी हैं, ये तो गॉड की करेक्टरिस्टिक्स हैं, ये तो गॉड के ट्रेट्स हैं, ही हिमसेल्फ इज मर्सी। अब यहाँ पे वो ये कहना चाह रहा है कि गॉड जो है ना, अगर हम मर्सी की बात करें, मर्सी को देखें तो मर्सी के अंदर गॉड नज़र आता है, पिटी में गॉड नज़र आता है, पीस में गॉड नज़र आता है, लव में गॉड नज़र आता है, जिसके ना हर चीज़ में गॉड नज़र आता है। वैसे उसने इन फोर ट्रेट्स की स्पेसिफिकली बात की कि इन चीज़ों में गॉड दिखाई देता है। कहते गॉड ये क्वालिटीज़ पोजेस करता है, ये करेक्टरिस्टिक्स, ये वर्चूज़ पोजेस करता है, इसीलिए गॉड ने ये वर्चूज़, ये करेक्टरिस्टिक्स ह्यूमन बीइंग को भी दी और ये करेक्टरिस्टिक्स, ये वर्चूज़ ह्यूमन बीइंग का भी पार्ट है। और यहाँ पे वो गॉड को फादर से रिलेट कर रहा है और ख़ुद को चाइल्ड से रिलेट कर रहा है, पोइट, ठीक है, पोइट रिलेट कर रहा है। अब इसके बाद नेक्स्ट स्टेंजा देखें, वो कहता है for mercy has a human heart, pity a human face, and love the human form divine, and peace the human dress. अब यहाँ पे पोइट कह रहा है कि जो मर्सी है ना, उसके पास ह्यूमन का टेंडर हार्ट है, ठीक है, टेंडर ह्यूमन हार्ट है। पिटी है ना, उसके पास डिवाइन ह्यूमन फेस है, लव के पास डिवाइन ह्यूमन फॉर्म है, और पीस के पास डिवाइन ह्यूमन ड्रेस है। और यहाँ पे वो पोएट कह रहा है कि सारी traits mercy, pity, love and peace, ये ट्रेट्स गॉड की हैं और यही ट्रेट्स जो है इन्हीं की बेस पे गॉड जाना जाता है। ये जो William Blake का बिलीफ है मैं उसको यहाँ पे हाईलाइट कर रही हूँ, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि इन्हीं की बेस पे गॉड को रिकॉग्नाइज किया जाता है कि ये सारी वर्चूज़ गॉड में प्रेजेंट है एंड यही वर्चूज़ जो है ये ह्यूमन बीइंग के अंदर प्रेजेंट है, तो इट मीन्स कि ह्यूमन बीइंग और गॉड के अंदर फिर कोई भी डिफरेंस नहीं रहा। और जब ये कह रहा है पिटी ह्यूमन फेस रखता है, मर्सी ह्यूमन का हार्ट रखता है, लव जो है वो ह्यूमन फॉर्म रखता है और पीस ह्यूमन ड्रेस रखता है, तो इट मीन्स ये कह रहा है कि ये सारे वर्चूज़ तो तुम्हारे अपने अंदर हैं। तो इट मीन्स तुम इधर उधर गॉड को फाइंड आउट करने के बजाय अपने अंदर देखो, God exist in your own self. इसके बाद है then every man of every clime that prays in his distress prays to the human form divine, love mercy pity peace. तो यहाँ पे कहा गया है every man of every clime, यानी कि कोई भी आदमी हो, वो किसी भी कंट्री किसी भी रिलीजन से बिलोंग कर रहा हो, वो गॉड से प्रे करता है। डिस्ट्रेस, जब भी वो परेशान होता है, तकलीफ में होता है, तो गॉड से प्रे करता है, दुआ करता है।
Prays to the human form divine.
और वो क्या प्रे कर रहे हैं, क्या दुआ मांग रहे हैं? वो रहम की दुआ मांग रहे हैं, मोहब्बत की दुआ मांग रहे हैं, तर्ज की, सुकून की दुआ मांग रहे हैं। लव मर्सी पिटी पीस, ठीक है, मोहब्बत की, रहम की, सुकून की, तर्ज की दुआ मांग रहे हैं। और ये सब क्या है? ये सब वर्चूज़ हैं जो कि गॉड के अंदर प्रेजेंट है, और यही वर्चूज़ पोइट कहता है प्रेजेंट है ह्यूमन बीइंग के अंदर भी। और इसलिए वो यहाँ पे कहता है कि जो ह्यूमन बीइंग है वो गॉड के इक्वल है। क्यों? क्योंकि ह्यूमन बीइंग को भी वही डिवाइन लाइट दी गई है, उसी डिवाइन से, उसी नॉलेज से इनलाइटन किया गया हुआ है। William Blake का मानना था कि जो लव है ना, वो लव, फिजिकल लव को हम डिवाइन लव के लेवल पे लेके जा सकते हैं। और इसका ये भी मानना था कि जो गॉड है वो क्रिएटिव है और स्पिरिचुअल पावर जो है ना वो मैन है, मैन के अंदर है। मतलब कहता है कि क्रिएटिवनेस और जो स्पिरिचुअल पावर है, ये स्पिरिचुअल पावर और क्रिएटिवनेस जो मैन के अंदर एग्जिस्ट करती है ना, एक्चुअली में वही गॉड है।
तो in other words William Blake God की सेपरेटली जो एग्जिस्टेंस है उसको मानने के बजाय कहता है कि जो आइडिया है वो गॉड का अपार्ट फ्रॉम मैन, वो कहता है ये मीनिंगलेस है। कहता है गॉड जो है वो एग्जिस्ट करता है विद इन मैन, आदमी के अंदर ही गॉड एग्जिस्ट करता है।
अब क्योंकि गॉड ह्यूमन बीइंग के अंदर ही एग्जिस्ट करता है तो कहता है and all must love the human form in heathen Turk और Jew where mercy love and pity dwell there God is dwelling too. तो इसलिए कहता है, कहता है जितने भी फिर लोग हैं, बेशक वो तुर्की से बिलोंग करने वाले हो, हीथन से बिलोंग करने वाले हो, यहूदी हो, कोई भी हो, ह्यूमन बीइंग को चाहिए हर एक से मोहब्बत करे, क्योंकि हर एक के अंदर गॉड है, हर एक के अंदर mercy pity peace and love का एलिमेंट मौजूद है। तो it means जो ह्यूमन बॉडी है वो डिवाइन हुई और वो डिजर्व करती है रिस्पेक्ट एंड लव बोथ। और यहाँ पे इस पोएम के थ्रू बेसिकली वो एक ह्यूमिटेर human sorry it's slip tongue slip of tongue humanity और ह्यूमैनिटेरियन मैसेज कन्वे करना चाह रहा है, जिसमें कह रहा है, कहना चाह रहा है कि एक आदमी को दूसरे आदमी की इज्जत करनी चाहिए क्योंकि हर आदमी के अंदर खुदा बसता है, वो ये कह रहा है। और इसने ऐसा क्यों कहा? क्योंकि जिस टाइम से William Blake बिलोंग करता था उस टाइम पे जो रिलीजन की प्रीचिंग थी वो नेगेटिव में प्रमोट की जाती थी, जहाँ पे पुअर क्लास को एक्सप्लॉइट किया जाता था एंड अपर क्लास को प्रॉपर राइट दिए जाते थे। ठीक है, तो इसीलिए इसने कहा था कि पुअर क्लास को एक्सप्लॉइट करने की बजाय, उनको चीट करने की बजाय चाहिए कि उनके साथ भी ह्यूमैनिटी वाला बिहेवियर किया जाए, उनके साथ भी इंसानियत वाला बिहेवियर किया जाए, क्योंकि वो भी गॉड की जो क्वालिटीज़ है वो पोजेस करते हैं और हर ह्यूमन बीइंग जो है वो अपने अंदर एक गॉड रखता है और हर ह्यूमन बीइंग जो है वो रिस्पेक्ट के काबिल है। That's all. तो I hope कि आपको ये जो वीडियो है क्लियर हो चुकी होगी। अब हम अगली पोएम पढ़ेंगे सॉन्ग्स ऑफ एक्सपीरियंस का अ Divine Image. देखिए कितनी ऑपोजिट है वो इस इन्हीं बातों से, कितनी ऑपोजिट है, चेंज है। आपने खुद कंपेयर करना है क्योंकि इन दोनों पोएम का कंपैरिजन भी आता है। तो एनी how I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक भी करिएगा, कमेंट में अपना ओपिनियन भी शेयर करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you for watching this video. दुआ में खास याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।